दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में।
में
दोस्तों चलिए बिहार के टॉप बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं।
हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं और साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे।
खबर में देखिए, बिहार में पछुआ हवाओं ने फिर बढ़ाई ठंड, सत्रह जिलों का गिरा पारा, बांका सबसे ठंडा। जी हाँ देखिए, बिहार में अब भी ठंड का प्रकोप जारी है। पछुआ हवा के प्रभाव से सत्रह जिलों के न्यूनतम तापमान में कमी आई है। मंगलवार को पटना के तापमान में विशेष बदलाव नहीं आया, लेकिन राज्य के अन्य हिस्सों में ठंड में वृद्धि हुई है। दिन में धूप निकलने के बावजूद भी कई जगहों पर ठंडी पछुआ हवा का प्रभाव बना रहा। वहीं देखिए, पिछले चौबीस घंटे में बांका राज्य भर में सबसे ज्यादा ठंडा रहा और यहाँ न्यूनतम तापमान लुढ़क कर पाँच दशमलव आठ डिग्री पर आ गया। नवादा में न्यूनतम तापमान आठ दशमलव सात डिग्री की गिरावट से ठंड में वृद्धि हुई है। वहीं बांका में तीन दशमलव चार डिग्री, पूर्णिया में दो दशमलव तीन डिग्री, भागलपुर में तीन डिग्री, औरंगाबाद में साढ़े छः डिग्री, जबकि रोहतास में साढ़े चार डिग्री की कमी न्यूनतम तापमान में देखी गई है। वहीं राज्य के अन्य जिलों में भी न्यूनतम तापमान में आंशिक कमी आई है। एक बार फिर से आपको बता दें कि बिहार में सबसे न्यूनतम तापमान पाँच दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस बांका में दर्ज किया गया, जबकि नवादा में सबसे अधिक आठ डिग्री तक न्यूनतम तापमान गिरा है। हालांकि मौसम विभाग का अनुमान है कि सूबे के सत्रह जिलों में न्यूनतम तापमान गिरा, जबकि दो दिन बाद तापमान फिर बढ़ेगा। देखिए, बिहार में शक्ति प्रदर्शन के लिए तैयार पार्टियां। 25 फरवरी को बिहार के वाल्मीकि नगर और पूर्णिया से पक्ष विपक्ष आमने सामने, दोनों के लिए चुनौती भरी रैली।
जी
देखिए, 25 फरवरी का दिन भाजपा और महागठबंधन दोनों के लिए निर्णायक दिन होगा। यह दिन दोनों के लिए शक्ति प्रदर्शन का दिन है, क्योंकि महागठबंधन सात पार्टियों के साथ पूर्णिया में रैली कर रहा है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी अमित शाह की रैली वाल्मीकि नगर और पटना में कर रही है। अब ऐसे हालात में दोनों सत्तारूढ़ दल और विपक्ष के सामने अपनी ताकत दिखाने का एक बड़ा मौका है। यानी कि परीक्षा भी उसी दिन होगा और परिणाम भी उसी दिन आ जाएंगे। जिनकी सभा में सबसे ज्यादा भीड़ होगी, समर्थन होगा, उसे बिहार के लिए मजबूत माना जा सकता है। ऐसे में दोनों तरफ से तैयारियां शुरू हो चुकी है। दोनों तरफ से जन समर्थन से लेकर भीड़ जुटाने तक की तैयारी चल रही है।
आपको
बता दें कि 25 फरवरी को देश के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पटना में स्वामी सहजानंद सरस्वती जयंती समारोह में शिरकत करने पहुंचेंगे। यहां पहुंचने का उनका समय दोपहर के बाद का होगा। वहीं अमित शाह इससे पहले वाल्मीकि नगर में एक बड़ी जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़े नेताओं को अलग अलग क्षेत्रों में बड़ी बड़ी जनसभाएं करने का टास्क दी हुई है। अमित शाह ने पूरी तरह से बिहार को फोकस किया है और यही वजह है कि अमित शाह लगातार बिहार में अपनी जनसभाएं कर रहे हैं। वहीं देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव सात दलों के साथ महागठबंधन महारैली पूर्णिया में करने जा रहे हैं। इसकी तैयारी को लेकर महागठबंधन के सभी दल जुड़ चुके हैं और जाहिर सी बात है कि मुकाबला भाजपा के साथ है। ऐसे में थोड़ी भी कमी महागठबंधन के लिए फजीहत साबित होगी, क्योंकि भाजपा अपनी रैली अकेले कर रही है और महागठबंधन की रैली सात दलों को हो रहा है। ऐसे में हर दल अपने जी जान से जुटा है कि किसी भी तरह से महागठबंधन कमजोर ना पड़े।
घर में देखिए, बिहार में अब नहीं मिलेगी ये नौकरी, सरकार ने खत्म कर दिए तेरह विभागों के डेढ़ दर्जन से अधिक पद। जी देखिए, बिहार सरकार के सामान्य प्रशासन विभाग ने अंचल निरीक्षक बिहार सचिवालय सेवा के उप सचिव समेत डेढ़ दर्जन से अधिक पद समाप्त करने का संकल्प जारी कर दिया है। सोलह सितंबर 2021 को ही पद समाप्त करने का फैसला बिहार सरकार ने लिया था। वहीं देखिए, जिन पदों को समाप्त किया गया है वे सभी तेरह विभागों से संबंधित पद है और इसमें अधिकतर पद अव्यवहारिक हो गए थे। हालांकि पद समाप्त करने के लिए किए गए फैसले के डेढ़ साल बाद संकल्प जारी किया गया है। विभाग ने सरकार के संकल्प 2015 को उल्लेख करते हुए लिखा कि पहले पद समाप्त करने का प्रावधान नहीं था, लेकिन कैबिनेट ने इसके समाप्ति करने की अनुशंसा की है। जिन पदों को समाप्त किया गया है उनमें अंचल निरीक्षक, विजिलेंस उपाधीक्षक, बिहार सचिवालय सेवा के उप सचिव के पद शामिल है। इसके अलावा जिन विभागों में पद समाप्त किया गया है उनमें लघु जल संसाधन विभाग के कार्यपालक अभियंता, पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के मत्स्य निदेशालय के उप निदेशक, पीएचडी के सहायक अभियंता और वरीय एवं कनीय लेखा लिपिक, खान एवं भूतत्व विभाग के सहायक और उप निदेशक, ग्रामीण कार्य विभाग संवर्ग के संयुक्त सचिव और विशेष कार्य पदाधिकारी, उद्योग विभाग के अर्ध अन्वेषक शामिल है। देखिए, देवघर से रांची व पटना हवाई सेवा अब एक मार्च से होगी शुरू। पचपन मिनट में रांची व एक घंटे में पहुंच जाएंगे पटना। जी देखिए, महाशिवरात्रि से पहले सत्रह फरवरी से शुरू होने वाली देवघर रांची हवाई सेवा अब एक मार्च से शुरू होने वाली है। एक मार्च से ही देवघर से पटना की भी हवाई सेवा शुरू होने वाली है। केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्रालय से अनुमति मिलने के बाद ही डीजीसीएस द्वारा स्लॉट दिया गया है, वे शेड्यूल जारी कर दिया गया है। एलएस कंपनी इंडिगो देवघर से रांची व देवघर से पटना की हवाई सेवा शुरू करेगी। वहीं देवघर से रांची का किराया दो हज़ार पचास रुपये व देवघर से पटना का किराया पच्चीस सौ रुपये निर्धारित किया गया है। देवघर से रांची का सफर पचपन मिनट में पूरा होगा, जबकि देवघर से पटना का सफर एक घंटे में पूरा होगा। देखिए, बिहार सरकार पंद्रह जिलों में बनवाएगी दो दो हेलीपैड, पटना एयरपोर्ट पर भी बनेगा नया रनवे। जी देखिए, बिहार के पंद्रह जिलों में राज्य सरकार द्वारा दो दो नए हेलीपैड बनाने की तैयारी की जा रही है। मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग के निर्देश पर भवन निर्माण विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है और इसका अनुमानित बजट तैयार करने के लिए अभियंताओं को निर्देश दिया गया है। सूत्रों के अनुसार हेलीपैड बनाए जाने वाले जिलों में पटना, दरभंगा, बिहटा, गया, भागलपुर, पूर्णिया, बेगूसराय, वीरपुर, छपरा, रोहतास, किशनगंज, मधुबनी, मुंगेर, सहरसा, वाल्मीकि नगर और कटिहार जिला शामिल है। इनमें से रोहतास, दरभंगा और कटिहार पुलिस लाइन में स्थायी हेलीपैड बनाए जाएंगे। पहाड़ी खबर में देखिए, राज्य में नवोदय के तर्ज पर खुलेंगे अति पिछड़ा कन्या विद्यालय। जी देखिए, सूबे के सभी जिलों में नवोदय विद्यालय के तर्ज पर पिछड़ा अति पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय खुलेंगे। यही नहीं, उनमें तमाम सुविधाएं नवोदय विद्यालय जैसे ही होगी। नामांकन से लेकर पढ़ाई और आवास की सुविधा नवोदय विद्यालय के पैटर्न पर होगी।
अति पिछड़ा कल्याण विभाग ने इस संबंध में व्यापक कार्ययोजना बनाई है। विभाग की योजना है कि सुदूर इलाकों की पिछड़ा, अति पिछड़ा वर्ग की छात्राओं को अध्ययन के लिए राष्ट्रीय मानक के अनुरूप विद्यालय उनके जिले में स्थापित हो ताकि उन्हें पढ़ाई में किसी तरह की परेशानी न हो। आपको बता दें कि इस समय ग्यारह जिलों में बारह अन्य पिछड़ा वर्ग कन्या आवासीय विद्यालय स्थापित किए गए हैं। वहीं पिछले दिनों सात जिलों में अति पिछड़ा पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय के भवन निर्माण की योजना को कैबिनेट ने मंजूरी दी है। इन जिलों में शीघ्र ही विद्यालय निर्माण की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। नए विद्यालय के बाद सूबे में अठारह जिलों में पिछड़ा, अति पिछड़ा कन्या आवासीय विद्यालय हो जाएंगे। बिहार में जमीन के दाखिल खारिज का बदला नियम, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट के साथ ऑड इवन का होगा पालन। जी हाँ देखिए, जमीन के दाखिल खारिज के वादों के तेजी से निपटारे को लेकर राज्य में गुरुवार से फर्स्ट इन फर्स्ट आउट और ऑड इवन नियम के साथ नई व्यवस्था प्रभावी हो गई है। यानी अंचल में म्यूटेशन के लिए जिस क्रम से आवेदन आएंगे उसी क्रम से उनका निपटारा भी किया जाएगा। म्यूटेशन में समय अधिक नहीं लगे, इसके लिए अंचल अधिकारी विषम संख्या वाले हलका और राजस्व अधिकारी सम संख्या वाले हलका के दाखिल खारिज वादों को निपटाएंगे। राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने सॉफ्टवेयर को अपडेट कर नई व्यवस्था को पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर राज्य के पांच अंचलों में लागू किया है। पटना जिले के फतुहा, भागलपुर के सबौर, समस्तीपुर के कल्याणपुर, किशनगंज के ठाकुरगंज और सिवान जिले के सिवान सदर अंचल में पायलट प्रोजेक्ट सफल होने के बाद सभी अंचलों में इसे लागू कर दिया जाएगा। में देखिए, बिहार में बिजली चोरी रोकने को हर घर में होगी मीटर की जांच। जी देखिए, राज्य में ठंड के मौसम में बिजली की निर्बाध आपूर्ति के बीच बिजली चोरी की घटनाओं में बढ़ोतरी हुई है। जनवरी महीने में अब तक दो सौ चौवालीस लोग अवैध रूप से बिजली उपभोग करते हुए पकड़ा जा चुके हैं। चोरी का यह मामला महज दस हजार घरों के मीटरों की जाँच करने पर उजागर हुआ है। पेसो ने इन सभी के खिलाफ एफआईआर दर्ज भी कराया है। वहीं पेसो बिजली चोरी पर लगाम कसने के लिए अब नियमित हर घर के मीटरों की जांच करेगा। यह अभियान के रूप में चलेगा। साथ ही आपको बता दें कि बिजली कंपनी राजस्व अरविंद कुमार ने इसके लिए पेसो को लक्ष्य निर्धारित किया है, जिसके तहत पेसो अभियान चलाकर कार्रवाई कर रही है। शहर में बिजली चोरी के अधिक से अधिक मामले पेसो पूर्वी के डिवीजनों पर मिले हैं। तैंतालीस मामलों के साथ डिवीजन कंकड़बाग वन पहले स्थान पर है। वहीं दूसरे स्थान पर कंकड़बाग टू डिवीजन में इकतीस मामले और तीसरे स्थान पर गुलजार बाग में उनतीस मामले सामने आए हैं। वहीं बिजली चोरी के आरोप में पकड़े जाने वाले उपभोक्ताओं का मीटर भी बदला गया। सभी के यहाँ पोस्ट पेड हटाकर स्मार्ट मीटर लगाया गया। बिजली कंपनी के प्रावधान के अनुसार जिन उपभोक्ताओं के यहाँ पोस्ट पेड मीटर लगा है और उनके यहाँ बिजली की चोरी पकड़ी जाती है तो पोस्ट पेड मीटर की जगह स्मार्ट मीटर ही लगेगा।
में देखिए, बिहार के 18 नदियों का पानी पीने लायक नहीं और नहाने लायक नहीं। चार साल पहले केवल छह नदियां थी ऐसी। जहाँ देखिए, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की रिपोर्ट के अनुसार बिहार में चार साल पहले प्रदूषित नदियों की संख्या में तीन गुना बढ़ोतरी हुई है। 2018 की रिपोर्ट में राज्य की छह नदियों का पानी प्रदूषित था, जो 2022 में बढ़कर अठारह हो गई है। राज्य की सबसे प्रदूषित नदियों में रक्सौल में सिरसैया, हरिहर में रामरेखा और सीतामढ़ी में लखनदेई शामिल है। इन अठारह नदियों के पानी की जाँच पैंतालीस स्थानों पर की गई है। इसमें नदियों का पानी गुणवत्ता मानक के अनुसार नहीं पाया गया है। देखिए, प्राथमिक सूची दो से पाँच में राज्य की अठारह नदियां शामिल है। इसमें बागमती, बूढ़ी गंडक, दाहा, घोस, गंडक, गंगा, गांगी, घाघरा, हरबोरा, कमला, कोहरा, लखदई, बरबोर, परमार, पुनपुन, रामरेखा, सरसैया, सोन शामिल है। पानी में बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड तय मानक से अधिक नहीं होने से पानी को प्रदूषित बताया गया है। इस पानी का सीधे नहाने और पीने में इस्तेमाल ठीक नहीं है। देखिए, बिहार में जल्द खुलेंगे नौ नए डिग्री कॉलेज, राज्य सरकार ने दी मंजूरी। इन जिलों में छात्रों को मिलेगी बड़ी सुविधा। जी देखिए, बिहार में नौ नए डिग्री कॉलेज खोले जाएंगे। इसके लिए राज्य सरकार ने वित्तीय मंजूरी दे दी है। ये कॉलेज सहरसा जिले में सिमरी बख्तियारपुर, कटिहार जिले में मनिहारी, बेगूसराय जिले में तेघड़ा व बलिया, पूर्णिया जिले में बायसी, दरभंगा जिले में बेनीपुर, पश्चिमी चंपारण जिले में बगहा और नालंदा जिले में राजगीर शामिल है। राशि वित्तीय वर्ष 2022-23 के राज्य योजना मद से जारी की गई है। सोमवार को मंजूर राशि में से पाँच करोड़ रुपए दिए गए हैं। इस योजना मद में इन डिग्री कॉलेजों की स्थापना के लिए इक्कीस करोड़ रुपए और दिए जाने हैं। इस योजना के क्रियान्वयन में गुणवत्ता के लिए बिहार राज्य शैक्षणिक आधारभूत संरचना विकास निगम लिमिटेड द्वारा जिम्मेदारी गई है। वहीं फिलहाल इस वित्तीय वर्ष में केवल पाँच करोड़ रुपये सोमवार को जारी किए गए हैं। महालेखागार को इससे अवगत करा दिया गया है। में देखिए, बिहार के सभी शहरों में किचन तक पाइप से होगी गैस की सप्लाई, जाने कब से पूरे होंगे प्रोजेक्ट। जी देखिए, बिहार के सभी शहरों में किचन तक पाइप से गैस की सप्लाई की योजना पर काम चल रहा है। अभी बिहार के ऐसी आठ परियोजना पर काम हो रहा है। अगले पाँच से सात साल में बिहार के सभी शहरों में पाइपलाइन से रसोई गैस की आपूर्ति करने का लक्ष्य रखा गया है। लेकिन बिहार में चल रही कई परियोजना समय से नहीं चल रही है। 2024 तक पूरी हो जाने वाली परियोजनाएं अब 2028 तक पूरी होने की बात कही जा रही है। बड़ी खबर में देखिए, स्वास्थ्य विभाग का बड़ा फैसला, शाम के ओपीडी के लिए अब अलग से होगा रजिस्ट्रेशन। जी हाँ देखिए, राज्य में बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं को लेकर स्वास्थ्य विभाग और मंत्री तेजस्वी यादव काफी तेजी के साथ कार्य कर रहे हैं। इसी का परिणाम है कि राज्य के अंदर चल रहे सरकारी अस्पतालों में काफी कुछ बदलाव भी देखने को मिला है। इसी कड़ी में अब एक और नया बदलाव राज्यवासियों को जल्द ही देखने को मिलेगा। दरअसल स्वास्थ्य विभाग के निर्णय के बाद अब राज्य के सरकारी अस्पतालों में दूसरी शिफ्ट के लिए अब अलग से रजिस्ट्रेशन शुरू किया जा रहा है। यानी राज्य के उन अस्पतालों में जहां शाम के समय में डॉक्टर की सुविधा बहाल है, वहां अब शाम के समय में मरीजों को ओपीडी में डॉक्टरों से इलाज करवाने के लिए अलग से रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। यह नियम तत्काल प्रभाव से लागू कर दिया गया है।
आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।